हेलो स्टूडेंट्स, मैं हूं जितेंद्र अजमेरा The Crazy Programmers की तरफ से। आज वाले वीडियो में हम लेकर के आए हैं नॉर्मलाइजेशन का एक और कंसेप्ट जो कि है Canonical Cover या फिर मिनिमल सेट और minimal cover of a functional dependencies. हम सब जानते हैं फंक्शनल डिपेंडेंसीज क्या होती है। किसी भी टेबल के अंदर जितने भी एट्रीब्यूट्स हैं जो कि कॉलम की तरह बिहेव करते हैं, जब इनमें से कोई भी एक एट्रीब्यूट किसी और एट्रीब्यूट पे डिपेंड करता है अपने पहचान के लिए, रिकॉग्निशन के लिए, तब वहाँ फंक्शनल डिपेंडेंसी क्रिएट होती है। जैसे कि स्टूडेंट टेबल में स्टूडेंट का जो नेम है वो अपने रिकॉग्निशन के लिए स्टूडेंट आईडी पे डिपेंड करता है। तो यहाँ पे नेम जो है और एसआईडी जो है, इन दोनों के बीच में फंक्शनल डिपेंडेंसी क्रिएट हो रही है। तो उसी तरह से किसी भी टेबल में जरूरी नहीं है कि एक ही फंक्शनल डिपेंडेंसी हो, एक से ज़्यादा फंक्शनल डिपेंडेंसीज भी हो सकती है। तो ऑफन टाइम्स क्या होता है कि नॉर्मल टेबल्स के अंदर भी, नॉर्मल रिलेशंस के अंदर भी जो है मल्टीपल फंक्शनल डिपेंडेंसीज मौजूद होती है। ठीक है, कैसे? हम यहाँ पे देखिए एक रिलेशन मुझे दे रखा है आर, ठीक है, A B C D E relation is like a table, और ए बी सी डी ई जो है इसके एट्रीब्यूट्स है, यानी इसके कॉलम है, यानी कि पांच कॉलम की ये टेबल बन रही है। अभी ये पांचों इस तरह से आपस में कनेक्टेड है कि चार अलग अलग फंक्शनल डिपेंडेंसीज बन रही है। अब ये चारों इन पांचों के बीच में कैसे हो रही है वो हमें अभी मतलब अभी अभी हमें उस पर फोकस करने की जरूरत नहीं है। खाली आपको ये समझना है कि चार पांच एट्रीब्यूट जो है चार अलग अलग तरह से एक दूसरे पर फंक्शनली डिपेंडेंट है। ठीक है, तो कुल मिला के ये मेरा रिलेशन का सेट है और इस रिलेशन के ऊपर ये जो फंक्शनल डिपेंडेंसीज है उनका सेट है, उसका नाम है एफडी। ठीक है, अब Canonical Cover या मिनिमल सेट या minimal Cover होता क्या है? किसी भी टेबल के अंदर मौजूद फंक्शनल डिपेंडेंसीज का जो सेट होता है उसमें से कोई भी ऐसी फंक्शनल डिपेंडेंसी जो कि एक्स्ट्रा है या जिसको हटाने से ओरिजिनल टेबल पे कोई भी इम्पैक्ट नहीं होगा, तो उसे हटाने के बाद में जो मिनिमम फंक्शनल डिपेंडेंसीज बचती है जिनसे कि टेबल एग्जिस्ट कर रही है, उसे ही मिनिमल सेट या minimal Cover बोला जाता है। सिंपल वर्ड में बोलूँ तो किसी भी टेबल के अंदर जो एक्स्ट्रा फंक्शनल डिपेंडेंसीज है उसे हटा दीजिए, बस ध्यान ये रखना है कि टेबल के ओरिजिनल फॉर्मेट पे कोई असर नहीं पड़ना चाहिए। अगर किसी भी फंक्शनल डिपेंडेंसी को हटाने पर उसका असर टेबल पे पड़ रहा है तो यानी कि वो टेबल के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, उसे नहीं हटाना है, जो एक्स्ट्रा है उसे हटाना है। तो minimal Cover क्या हो गया? किसी भी रिलेशन are के लिए एक फंक्शनल डिपेंडेंसीज का सेट हमें दे रखा है जिसका नाम है एफडी। उसके अंदर से अगर अगर उसके अंदर से हम जो एक्स्ट्रा फंक्शनल डिपेंडेंसीज है उन्हें हटा दें और खाली ज़रूरी फंक्शनल डिपेंडेंसीज को ही रहने दें, तो जो रिमेनिंग फंक्शनल डिपेंडेंसीज का सेट बचता है उसे ही बोला जाता है minimal Cover या minimal set of functional dependency. ये जैसे कि यहाँ मैंने बता रखा है। ठीक है, और एक चीज़ हमेशा ध्यान रखिएगा कि minimal Cover और ओरिजिनल फंक्शनल डिपेंडेंसीज इन दोनों के आउटपुट हमेशा इक्वल होने चाहिए। यानी कि ये पहले वाला सेट है जहाँ पे पांच एट्रीब्यूट्स के साथ ये टेबल बनी हुई है और ये उसकी चार फंक्शनल डिपेंडेंसीज है। और यहाँ पे मैंने क्या किया कि दो दो फंक्शनल डिपेंडेंसीज एक्स्ट्रा थी एफ टू और एफ फोर, तो उन्हें मैंने हटा दिया। ठीक है, और ये ले लेता हूँ मैं।
हम्म, तो उन्हें मैंने हटा दिया और अब क्या बचा है, खाली F1 F3। तो इन दोनों एट्रीब्यूट्स या इन दोनों फंक्शनल डिपेंडेंसी से भी मेरी टेबल ओरिजिनल बन रही है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आ रही है, ठीक है। तो यहाँ पे होना क्या चाहिए कि FD और FM दोनों का ही आउटपुट सिमिलर होना चाहिए। अगर FD और FM के आउटपुट में कोई भी चेंजेस है, इसका मतलब हमने कोई एक ज़रूरी फंक्शनल डिपेंडेंसी हटा दी, ठीक है। तो अब शॉर्ट में फिर से समझा देता हूँ। किसी भी टेबल के अंदर मल्टीपल एट्रीब्यूट्स दिए होते हैं, ये एट्रीब्यूट्स एक दूसरे से जुड़े हुए होते हैं, इनके इस जुड़ाव को ही फंक्शनल डिपेंडेंसी कहा जाता है, ठीक है। तो कभी-कभी किसी टेबल के अंदर जरूरत से ज़्यादा फंक्शनल डिपेंडेंसी दी हुई होती है जो बिना वजह टेबल को कॉम्प्लेक्स बनाती है। तो नॉर्मलाइजेशन के लिए हम क्या करते हैं, हम ऐसी एक्स्ट्रा फंक्शनल डिपेंडेंसीज को फाइंड आउट करते हैं एंड उसे रिमूव कर देते हैं। तो जो बची हुई फंक्शनल डिपेंडेंसीज है उसे ही minimal set of functional dependencies कहा जाता है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा फंक्शनल डिपेंडेंसीज। अब हम इस एग्जाम्पल में सबसे ज़्यादा आसानी से समझ लेते हैं। ये हमारी टेबल है, स्टूडेंट टेबल, इसके अंदर S I D, name, class, course I D, course, mobile, salutation सब कुछ दे रखा है। अगर हम यहाँ पर देखें, कोर्स की बात करें, ठीक है, कोर्स जो है वो एस I D पे भी डिपेंड है, ठीक है, और कोर्स जो है वो सी I D पर भी डिपेंड है, यानी कि एक एट्रीब्यूट दो अलग अलग एट्रीब्यूट पे फंक्शनली डिपेंडेंट है। तो इसको मैं यहाँ लिखा था मैंने, ये देखिए कोर्स जो है वो एस I D पे भी डिपेंड है और कोर्स जो है वो सी I D पे भी डिपेंड है। तो कोर्स दो अलग अलग एट्रीब्यूट पे डिपेंड है, ये बिना वजह कॉम्प्लेक्सिटी क्रिएट कर रहा है, ठीक है। साथ के साथ सी I D खुद एस I D पे डिपेंड है। तो अब क्या हो रहा है कि यहाँ पे तीन डिपेंडेंसी क्रिएट हो रही है, फंक्शनल डिपेंडेंसी। तो मैं क्या करता हूँ, मैं minimal Cover निकालता हूँ, यानी कि जो एक्स्ट्रा फंक्शनल डिपेंडेंसी जो उन्हें हटाने की कोशिश करता हूँ। तो मैंने क्या किया, इधर देखिए इस टेबल के अंदर मैंने कोर्स को ही बिल्कुल सेपरेट कर दिया, ठीक है, ठीक है, मैंने कोर्स को ही बिल्कुल सेपरेट कर दिया है, कोर्स आईडी के साथ कोर्स नेम को मैंने बिल्कुल सेपरेट कर दिया। तो अब हम अगर ओरिजिनल टेबल में देखें तो सिर्फ सीआईडी बचा। तो यानी कि ये चेंजेस करने के बाद में फ़र्क क्या है, यहाँ पे देख लेते हैं। इस टेबल के अंदर कोर्स एसआईडी और सीआईडी पे डिपेंड था, दो फंक्शनल डिपेंडेंसीज, प्लस सीआईडी खुद एसआईडी पे डिपेंड था, ये तीन फंक्शनल डिपेंडेंसीज है, ठीक है। मैंने टेबल को सिंप्लीफाई कर दिया, नॉर्मलाइज कर दिया, उसके लिए मैंने कोर्स को अलग कर दिया, उस एट्रीब्यूट को मैंने अलग निकाल दिया है कोर्स आईडी के साथ में। तो अब अगर इस टेबल में देखें तो कोर्स हट चुका है, तो ये कोर्स वाली जो एसआईडी है, कोर्स और एसआईडी वाला, ये मैंने हटा दिया, ठीक है। देन उसके बाद में कोर्स जो है वो एसआईडी पे भी डिपेंड नहीं है और कोर्स जो सीआईडी पे भी डिपेंड नहीं है इस वाली टेबल में, ये जो टेबल बनी हुई है इसके अंदर, इसकी बात कर रहा हूँ, इस पर ध्यान दीजिएगा। यहाँ पे चूंकि कोर्स वाला कॉलम ही हट गया है तो वो हट गया तो दोनों डिपेंडेंसी खत्म हो गई, एक तो ये कोर्स और एसआईडी वाली और एक जो है हमारी ये कोर्स और सीआईडी वाली, ये दोनों ही हट चुकी है। अब बची क्या, खाली एसआईडी और सीआईडी वाली, यानी कि कोर्स एक ऐसा एट्रीब्यूट था जिसको मैं हटा सकता हूँ, ये एक्स्ट्रा नियरेस्ट एट्रीब्यूट है, इसको हटाने से क्या हुआ, दो एक्स्ट्रा फंक्शनल डिपेंडेंसीज हट गई। लेकिन ये ध्यान रखिएगा कि इसका मतलब ये नहीं कि इसको हटा के सेपरेट कर दिया, नॉर्मलाइजेशन के रूल्स को याद रखिएगा, टेबल हमेशा कनेक्टेड रहनी चाहिए, इसीलिए कोर्स को मैंने सेपरेट कर दिया और सीआईडी यहाँ पे भी ले ली। तो इस कोर्स टेबल के अंदर सीआईडी प्राइमरी की है और इस स्टूडेंट टेबल के अंदर अगर हम बात करें सीआईडी जो है जो फॉरेन की यहाँ पे दे रखी है और इस तरह से दोनों टेबल जुड़ी हुई है।
तो फंक्शनल डिपेंडेंसीज हमने कैसे रिमूव करी, मिनिमल सेट कैसे निकाला, हमने वो एट्रीब्यूट फाइंड आउट किया जिसको हटाने से टेबल पे इतना इंपैक्ट नहीं पड़ेगा, उसे हटा दिया, तो उससे जुड़ी हुई एक्स्ट्रा फंक्शनल डिपेंडेंसीज भी हट गई। ठीक है, तो ये हमारा एग्जाम्पल था। अब हम थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, Canonical Cover की बात करते हैं। Canonical Cover और minimal Cover दोनों सेम होते हैं कंसेप्ट में कि least number of functional dependencies, जिसकी मदद से हम कोई भी टेबल क्रिएट कर सकते हैं, एक्स्ट्रा फंक्शनल डिपेंडेंसीज को हटा दो। ये कंसेप्ट होता है Canonical Cover और minimal Cover का। बट इसके बीच में एक डिफरेंस है। Canonical Cover के अंदर जो है, सॉरी minimal Cover जो होता है उसके आरएचएस की बात करें, यानी इक्वेशन के राइट हैंड साइड में जो वैल्यूज लिखी हुई है उसमें सिर्फ एक ही वैल्यू आ सकती है या एक ही एट्रीब्यूट आ सकता है। लेकिन Canonical Cover में ऐसा नहीं है, उसके आरएचएस के अंदर वो एक से ज़्यादा एट्रीब्यूट रख सकता है। कैसे, यहाँ मैंने देखिए बता रखा है, ये Canonical Cover है, ये रहा। इसके अंदर आप देखें इस वाली इक्वेशन के राइट हैंड साइड में सिंगल एट्रीब्यूट है, लेकिन नीचे यहाँ इसके राइट हैंड साइड में डबल एट्रीब्यूट है, तो ये Canonical Cover इसको अलाउड करता है। लेकिन यही अगर मैं minimal Cover में लिखूं तो आप ध्यान से देखिए, minimal Cover में क्या होता है कि राइट हैंड साइड में ऊपर या नीचे दोनों ही तरफ सिंगल सिंगल एट्रीब्यूट ही अलाउड है। ये इन दोनों के बीच में मेजर डिफरेंस है, बाकी कंसेप्ट सेम है। एक्स्ट्रा फंक्शनल डिपेंडेंसीज को हटा दो, ठीक है, ताकि टेबल जो है सिंपलर हो सके। एक्स्ट्रा ये एक्स्ट्रा एफडी जो है, ये एक्स्ट्रा फंक्शनल डिपेंडेंसी जो है डेटाबेस को कॉम्प्लेक्स बनाती है, इसलिए इन्हें हटाना पड़ता है। और इसके लिए हम क्या करते हैं, वो एट्रीब्यूट जिसको हटाने से टेबल पे इतना इंपैक्ट ना पड़े, टेबल के ओरिजिनल बनावट में कोई छेड़छाड़ ना हो, उस एट्रीब्यूट को हम सेपरेट टेबल में डाल देते हैं और उसको प्राइमरी की फॉरेन की कंसेप्ट के थ्रू मेन टेबल से जोड़ देते हैं। ठीक है, तो ये हो गया हमारा मिनिमम, minimal Cover और Canonical Cover. ठीक है, अब थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। तो अब हम बात करते हैं कि किसी भी सेट ऑफ फंक्शनल डिपेंडेंसीज का minimal Cover या Canonical Cover कैसे निकाला जाता है। तो सबसे पहली चीज़, किसी भी सेट ऑफ फंक्शनल डिपेंडेंसीज का minimal Cover पहले निकाला जाता है, देन उसके बाद में उसका Canonical Cover निकाला जाता है। तो किसी भी सेट ऑफ फंक्शनल डिपेंडेंसीज का minimal Cover कैसे निकालते हैं, उसके लिए दो रूल हमें याद रखने हैं। सबसे पहला, जो मिनिमल सेट हमारा बनेगा या minimal Cover हमारा बनेगा, उसमें कोई भी डिपेंडेंसी के अंदर डिपेंडेंसी को ऐसे इक्वेशन की तरह लिखते हैं, ए टेंड्स टू बी, यानी बी किस पे डिपेंड है, ए पे, तो इसको मैं इक्वेशन बोलता हूँ। ठीक है, तो जो हमारा minimal Cover या minimal set of functional dependency बनेगा, उसमें हर फंक्शनल डिपेंडेंसी के लिए राइट हैंड साइड में सिर्फ और सिर्फ एक ही एट्रीब्यूट होना चाहिए। ये हमें मेंटेन करना है। जैसे कि ए जो है बी को डिराइव कर रहा है और ए जो है सी को डिराइव कर रहा है। मैं यहाँ पे यूँ नहीं कह सकता कि ए बी सी दोनों को डिराइव कर रहा है, इस तरह से आगे लिख नहीं सकता, अलग अलग मुझे उनको लिखना होगा। तो इस टर्म तक, इस कंडीशन तक हमें पहुंचना है। दूसरा, जब फाइनल हमारा minimal Cover बनता है, उसके अंदर क्या हुआ कि हमें दो ऐसी डिपेंडेंसी मिली, एक मिली एक्स टेंड्स टू जेड, यानी कि एक्स जेड को डिराइव कर रहा है और दूसरी मिली Y tends to Z, Y भी जेड को डिराइव कर रहा है। और साथ के साथ यहाँ पे एक्स और वाई भी जो है एक दूसरे के प्रॉपर सबसेट है, यानी वाई जो है वो एक्स का प्रॉपर सबसेट है। इसका मतलब क्या हो गया कि अगर एक्स भी जेड को डिफाइन कर रहा है और वाई भी जेड को डिफाइन कर रहा है और वाई जो खुद एक्स का सबसेट है, तो मैं या तो एक्स टेंस टू जेड हटा दूं या एक्स या वाई टेंस टू जेड हटा दूं। क्यों? क्योंकि दोनों में से किसी एक से भी एक्स वाई जेड तीनों मिल रहे हैं, लेकिन मैं ऐसा नहीं कर सकता। ठीक है, सिंपल सा जो मैं कहना चाह रहा हूँ, एक्स से जेड मिल रहा है, वाई से भी जेड मिल रहा है और एक्स से वाई भी मिल रहा है, तो मैं सोचूं कि मैं इन तीनों में से किसी एक को हटा दूं, ठीक है, ऐसा नहीं, इस तरह की डिपेंडेंसी को हम हटा नहीं सकते, क्योंकि उससे क्या होगा, बिना वजह डिस्टर्बेंस पैदा होता है। माना वाई जो है एक्स का सबसेट है, ठीक है, वाई की वैल्यू एक्स में से ही निकलेगी, पर इसका मतलब ये तो नहीं कि जितनी भी वैल्यू एक्स के पास है वो सारी की सारी वाई भी लेगा, वाई उसमें से सेलेक्टेड वैल्यू लेगा। तो कुल मिलाकर के एक्स टेंस टू जेड और वाई टेंस टू जेड दो अलग अलग इक्वेशंस बनेगी, दो अलग अलग फंक्शनल डिपेंडेंसी बनेगी, इसलिए मैं इनको नहीं हटा सकता। ये दो चीज़ें हमें ध्यान रखनी है रूल्स की। अब हम एग्जाम्पल्स के थ्रू समझना शुरू करते हैं। ठीक है, हमें एक फंक्शनल डिपेंडेंसी दे रखी है कुछ इस तरह से, ध्यान से देखिए, ये एग्जाम्पल भी जो है हमने इंटरनेट से लिया है, ये प्रीवियस ईयर्स के पेपर्स में पूछा जाता था गेट के अंदर। ठीक है, अब इसको हम समझना शुरू करते हैं। ठीक है, हमें फंक्शनल डिपेंडेंसी दे रखी है A tends to B C, यानी बी सी जो है ए से डिराइव हो रहा है, ए पे डिपेंड कर रहे हैं, सी जो है बी पे डिपेंड कर रहा है, बी जो है वो ए पे डिपेंड कर रहा है और सी जो है बी पे डिपेंड कर रहा है। अब हमें इसे जो है पहले Minimal Cover में बदलना है, फिर Canonical Cover में हमें इसे बदलना है, यानी कि हमें इसका Minimal Cover या minimal set of functional dependencies और Canonical Cover फाइंड आउट करना है। तो स्टेप बाय स्टेप करना, सॉल्व करना शुरू करेंगे। सबसे पहला step, convert R H S attribute into single attribute. ठीक है, हमें क्या देखना है, यहाँ देखते हैं हम इस वाली इक्वेशन में राइट हैंड साइड में बी सी दो एट्रीब्यूट है, हमें इनको सिंगल में कन्वर्ट करना है, तो बहुत ही सिंपल है, ए से बी सी दोनों मिल रहे हैं, इट मीन्स मैं इनको अलग अलग भी लिख सकता हूँ, तो ए से बी मिलेगा और ए से सी मिलेगा। तो पहला स्टेप क्लियर हो गया, क्योंकि बाकी तीन जो है नीचे वाले उनमें कहीं पे भी राइट हैंड साइड में डबल एट्रीब्यूट नहीं है, इसलिए वो एज इट इज आ गए। तो पहला स्टेप क्या था, आर एच एस के अंदर देखो कहीं पे भी अगर डबल एट्रीब्यूट है तो उनको सिंगल एट्रीब्यूट में कन्वर्ट करना है, ये मैंने यहाँ कर दिया। A tends to B C था, ठीक है, उसको मैंने क्या कर दिया, A tends to B and A tends to C मैंने कर दिया उसको। पहला स्टेप कंप्लीट। अब हम नेक्स्ट स्टेप की तरफ बढ़ते हैं। अब सेकेंड स्टेप क्या है, remove the extra L H S attribute. Extra कैसे, उसके लिए फिर से हम इस वाले में जाते हैं, यहाँ देखिए ये ए बी, यहाँ पे दो एट्रीब्यूट है, ये दोनों मिलके सी को डिराइव कर रहे हैं, तो ये एल एच एस में हो गए। अब इसके अंदर हमें एक्चुअली करना क्या है, जो एक्स्ट्रा एट्रीब्यूट है बी और ए, ए के लिए बी एक्स्ट्रा और बी के लिए ए एक्स्ट्रा है, तो हमें इनको हटाना होगा। तो वो कैसे करेंगे, अब हम सबसे पहले उसके लिए जो है ए बी में से ए को पकड़ लेते हैं और ए का क्लोजर निकालते हैं। तो क्लोजर निकालने कैसे निकालते हैं उसका हम सेपरेट वीडियो बना चुके हैं, ठीक है। ए का क्लोजर कैसे निकलेगा, ए से बी सी फाइंड आउट हो रहा है, ठीक है, बी से सी फाइंड आउट हो रहा है, ठीक है, और ए से बी फाइंड आउट हो रहा है, यानी ए से ए बी सी तीनों फाइंड आउट हो रहे हैं। तो ए का क्लोजर क्या हो गया, ए बी सी, ये देखिए यहाँ पे ये रहा, ओके। तो अब जो हम क्या कर सकते हैं यहाँ पर कि जब ए से ए बी सी तीनों ही फाउंड फाइंड आउट हो रहे हैं, यानी कि ए से ए भी मिल रहा है, ए से बी भी मिल रहा है और ए से सी भी मिल रहा है। तो यहाँ पे ये जो ए बी से सी मिल रहा है, मैं यहाँ बी हटा दूँ ना, बी एक्स्ट्रा है, क्यों? क्योंकि ए बी दोनों को मिला करके भी सी मिल रहा है और खाली ए से भी सी मिल रहा है, तो बी एक्स्ट्रा है, उसकी जरूरत नहीं है, तो मैंने उसको हटा दिया। तो ये देखिए इक्वेशन बन गई। टोटल मिला के यहाँ देखिए आप, इधर पांच इक्वेशन है, one two three four five, इधर भी फाइव इक्वेशन है। मैंने बी को लास्ट वाले में से जो ए बी था उसमें से बी को हटा दिया, वो एक्स्ट्रा था। और कंसेप्ट क्या है ध्यान से याद रखिएगा, ए ओ बी दोनों को मिला के सी मिल रहा है, ठीक है, ए ओ बी दोनों मिलके सी को डिराइव कर रहे हैं, लेकिन अकेला ए बी सी को डिराइव कर सकता है, तो मैंने बी को हटा दिया, वो एक्स्ट्रा था। इस तरह से मेरी दो कंडीशन पूरी हो गई। एल एच एस में भी सारे सिंगल एट्रीब्यूट हो गए, सॉरी आर एच एस में भी सारे सिंगल एट्रीब्यूट हो गए और एल एच एस में भी सारे सिंगल एट्रीब्यूट हो गए, एक्स्ट्रा को मैंने हटा दिया। बट ध्यान रखिएगा एक्स्ट्रा में ऐसा एल एच एस में कोई एक्स्ट्रा ऐसा कोई रूल नहीं है कि सारे एट्रीब्यूट सिंगल होने चाहिए, वहाँ पर डबल ट्रिपल भी हो सकते हैं। बस जो एक्स्ट्रा है जिसको हटाने से टेबल पे असर नहीं पड़ेगा उसी को हटाना है, ठीक है। अब हम आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट की तरफ, third step, remove the redundant F Ds. Redundant मतलब जो बार बार रिपीट हो रही है ऐसी फंक्शनल डिपेंडेंसीज को हटाना है। तो वो कौन कौन सी हम देख लेते हैं, A tends to B, A tends to C and A tends to sorry B tends to C. यहाँ तक तो ठीक है। अब ये फिर से क्या, ए टेंस टू बी है तो ऊपर भी आ गया यानी रिपीट हो रहा है, वो ए टेंस टू सी है तो ऊपर भी आ गया यानी कि रिपीट हो रहा है। तो ये नीचे वाले जो दोनों है, ये ए टेंस टू बी और ए टेंस टू सी, ये रिडंडेंट है, ये रिपीट हो रहा है, तो इनको मैंने हटा दिया। तो ये रहा output, A tends to B, A tends to C and B tends to C, ये मैंने हटा दिया, रिडंडेंट एफ डीज हट गई, इनका टेबल पे कोई असर नहीं पड़ेगा, ठीक है, ओरिजिनल टेबल पे कोई इंपैक्ट नहीं पड़ेगा उनको हटाने का, क्योंकि वो रिपीट हो रही है, बिना वजह सेम डेटा रिपीट हो रहा है। अब fourth step, remove the extraneous F D. Now what is extraneous F D, इसके लिए ध्यान से समझते हैं। ए से बी फाइंड आउट हो रहा है और बी से सी फाइंड आउट हो रहा है, ठीक है। और यहाँ पे अगर इसमें देखें तो ए से सी फाइंड आउट हो रहा है, लेकिन अगर मैं ध्यान से देखूं, मैं जब ए से बी को निकाल सकता हूँ और बी से सी को निकाल सकता हूँ, तो फिर डायरेक्टली ए से सी निकालने की क्या ज़रूरत है। तो ये जो है ये एक्सट्रेनियस एफ डी, ये एक एक्स्ट्रा फंक्शनल डिपेंडेंसी है, इसको हटाने का टेबल पे कोई इम्पैक्ट नहीं पड़ेगा, तो ये मैंने हटा दी, ठीक है, ठीक है। यहाँ पे मैंने क्या किया, इसको जो है एक मिनट, इसको जो है मैं हटा देता हूँ यहाँ से, क्लियर है। अब हमारे पास में सिर्फ और सिर्फ दो फंक्शनल डिपेंडेंसीज बची है, एक ए टेंस टू बी, एक बी टेंस टू सी, ठीक है। ये फोर्थ स्टेप था। अब आते हैं हम फिफ्थ स्टेप पे। फिफ्थ स्टेप क्या है, डायरेक्ट Minimal Cover, क्योंकि यहाँ आने के बाद में अब हमारे पास में अगर हम देखें तो राइट हैंड साइड में सभी सिंगल एट्रीब्यूट है, लेफ्ट हैंड साइड में एक्स्ट्रा एट्रीब्यूट हट चुके हैं, ठीक है। रेडंडेंट फंक्शनल डिपेंडेंसी हमने हटा दी, एक्सट्रेनियस फंक्शनल डिपेंडेंसी हमने हटा दी, तो अब जो बच रही है ए टेंस टू बी और बी टेंस टू सी, ये है Minimal Cover. इनमें से हम किसी को भी नहीं हटा सकते, अदरवाइज टेबल जो है वो जो है आ, आ, क्या बोल सकते हैं हम, वो टेबल जो है अनसर्टेन हो जाएगी, टेबल जो है इनबैलेंस हो जाएगी, ठीक है। कैसे, यहाँ पे देखिए ए बी सी इन तीन एलिमेंट को मिला करके ही पूरी टेबल बनी हुई थी। यानी कि रिलेशन के अंदर हमें क्या दे रखा है, हमें फंक्शनल डिपेंडेंसी क्या दे रखी है, ए बी सी, इन तीनों पे ही सारी फंक्शनल डिपेंडेंसी बन रही थी। और बिना वजह हमें चार चार ऊपर से कॉम्प्लेक्स जो है हमें फंक्शनल डिपेंडेंसी दे रखी थी। हमने उसको कितना सिंप्लीफाई कर दिया, ए से बी एंड बी से सी, इट मीन्स इनके बीच का रिलेशन फाइंड आउट हो जाएगा। तो ये होता है minimal Cover. Minimal Cover हमने फाइंड आउट कर लिया, अब निकालना है canonical cover. Canonical cover is nothing else, A से बी निकल रहा है और ए से सी भी निकल सकता है। क्यों? ए से बी और बी से सी, तो नथिंग एल्स। हम क्या, हमने क्या किया एक्चुअली, हमने यहाँ पे बी सी को साथ में लिख दिया कि ए से बी और सी दोनों मिल रहे हैं और बी से सी भी मिल रहा है। यानी कि आप ए की मदद से बी और सी दोनों फाइंड आउट कर सकते हो, बी की मदद से आप सी भी फाइंड आउट कर सकते हो। ये होता है हमारा Canonical Cover. ठीक है, अगर Canonical Cover समझ में नहीं आया तो एक बार फिर से बता देता हूँ। Minimal Cover में क्या हो रहा है, ए से बी मिल रहा है और बी से सी मिल रहा है। इट मीन्स कि ए से सी भी मिल रहा है। तो यहाँ पे Canonical में मैंने उसको यहाँ लिख दिया आगे कि ए से बी भी मिल रहा है और ए से सी भी मिल सकता है। ठीक है, और बी से भी सी मिल ही रहा है। ये है हमारा Canonical Cover. तो ये वाला जो वीडियो था ये एक्चुअली आपको ये समझाने के लिए था कि कैसे किसी भी टेबल के अंदर मल्टीपल फंक्शनल डिपेंडेंसी दी रखी होती है, उनमें से जो एक्स्ट्रा फंक्शनल डिपेंडेंसी है उन्हें हटा सकते हैं, इससे टेबल ज़्यादा सिंपल हो जाएगी। और जो बची हुई फंक्शनल डिपेंडेंसीज हैं जिनको हटाने से टेबल जो है इनबैलेंस हो जाएगी या अनसर्टेन हो जाएगी, उसे नहीं हटाएंगे। उन फंक्शनल डिपेंडेंसीज को हम एक सेट बना के रखेंगे और उस सेट को ही minimal set of functional dependency बोलते हैं, Minimal Cover बोलते हैं। एक बार हमें Minimal Cover मिल जाए तो हम Canonical Cover भी आसानी से फाइंड आउट कर सकते हैं। तो मैं उम्मीद करता हूँ इस वीडियो के अंदर आपको Canonical Cover और Minimal Cover आसानी से समझ में आ गया होगा। फिर भी अगर आपके मन में कोई भी डाउट है, कोई क्वेश्चन है, कोई फीडबैक, कोई सजेशन या कोई चीज़ आप डिटेल में जानना चाह रहे हैं तो हमें कमेंट बॉक्स में लिख करके बताएं। हमारे इस वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अगर आप इसी तरह के वीडियोज़ को देखना चाहते हैं। इस वीडियो के नोट्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। हमने अभी तक जितने भी वीडियोज़ बनाए हैं उनके लिंक और उनके नोट्स के लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल हो जाएंगे। The Crazy Programmers की तरफ से आज के लिए बस इतना ही।